अब देखो SURCHARGE की थियरी में एक इंपॉर्टेंट पॉइंट तुमको पढ़ाना बाकी है, वो मैं अभी तुमको बताऊंगा। ओके, तो पहले तो SURCHARGE की थियरी याद करो तो ये पॉइंट मैं तुमको पढ़ा पाऊंगा, और उसके लिए स्क्रीन पर ज़रा भी ध्यान मत देना। एक बार पहले तुम लोग SURCHARGE की थियरी को याद करो, उसके लिए मैं जो बोल रहा हूँ ना वो सुनो, स्क्रीन पर मत देखना। तो सी, मैंने तुमको क्या बताया था कि स्लैब रेट वाले जो असेसी होते हैं ना उनको SURCHARGE कैसे आता है, उनका नेट टैक्सेबल इनकम देखना पड़ता है। अगर किसी स्लैब रेट वाले असेसी का net taxable income is up to 50 lakhs तो उसको SURCHARGE नहीं आता, लेकिन अगर उसका NTI is more than 50 lakhs तो उसको 10% SURCHARGE आता है, और अगर उसका NTI is more than 1 crore तो उसको 15% SURCHARGE आता है, और अगर उसका NTI is more than 2 crore तो उसको 25% SURCHARGE आता है, एंड अगर उसका NTI is more than 5 crore तो उसको 37% SURCHARGE आता है। तो याद आया ये थियरी? तो अब देखो ये जो 25% और 37% वाला जो SURCHARGE है ना, this surcharge is not applicable to Satakji under section triple one A and Latakji under section 112A। सुना ध्यान से मैंने क्या बोला, एक बार वापस सुनो। Short term capital gains under section triple one A and long term capital gains under section 112A, इन दो इनकम के लिए 25% और 37% वाला SURCHARGE एप्लीकेबल नहीं है। अब इसका लॉजिक क्या है तुमको बताऊंगा, लेकिन पहले स्क्रीन पर हेडिंग पे ध्यान दो। ये देखो स्क्रीन पर मैंने क्या लिखा है, 25% 37% surcharge is not applicable to Satakji under section triple one A and Latakji under section 112A। See, पहले तो इसका मतलब क्या होता है वो समझो, फिर तुमको बताऊंगा कि ये 25% और 37% वाला surcharge why it is not applicable to Satakji under section triple one A and Latakji under section 112A। Okay, तो ये देखो स्क्रीन पर नीचे मैंने जो ड्राइंग किया है ना उस पर ध्यान देना। ये देखो स्क्रीन पे मैंने क्या लिखा है, S L O. S L O का मतलब क्या है? एस मतलब Satakji under section triple one A, L का मतलब Latakji under section 112A और ओ का मतलब है अदर इनकम, और अदर इनकम मतलब कोई भी इनकम हो सकती है except Satakji under section triple one A and Latakji under section 112A। Okay, तो पहले तो एस एल ओ का मतलब समझा।
अब देखो अपना SURCHARGE का रूल क्या है कि अगर net taxable income is up to 50 lakhs तो SURCHARGE नहीं आता। तो ये देखो स्क्रीन पर जो जो हाईलाइट कर रहा हूं उस पर ध्यान दो। अगर net taxable income is up to 50 lakhs तो SURCHARGE कितना आएगा, 0%। तो ये देखो क्या लिखा है, 0%, 0%, 0%। फिर देखो अगर किसी का NTI is more than 50 lakhs तो उसको SURCHARGE आता है कितना, 10% वाला। और ये 10% वाला SURCHARGE तो हर इनकम पे आता है। ये देखो स्क्रीन पर मैंने क्या लिखा है, 10%, 10%, 10%। मतलब whether the income is सटक जी अंडर सेक्शन 111A, लटक जी अंडर सेक्शन 112A और एनी अदर इनकम, 10% SURCHARGE तो हर तरह की इनकम पे आता है। ओके, एंड फिर अगर किसी का NTI is more than 1 crore, ये देखो स्क्रीन पर क्या हाईलाइट कर रहा हूं, मोर देन 1 करोड़, तो उसको SURCHARGE कितना आता है, 15%। एंड अगेन 15% वाला SURCHARGE भी ऐसा है ना जो हर तरह की इनकम पे आता है। तो ये देखो स्क्रीन पर क्या लिखा है, 15%, 15%, 15%। फिर देखो अब मेन पॉइंट आएगा, ध्यान देना अभी। अगर किसी का net taxable income is more than 2 crore, ये देखो स्क्रीन पर क्या हाईलाइट कर रहा हूं, 2 करोड़, ये अभी मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट आ रहा है, ध्यान देना। अगर किसी का net taxable income is more than 2 crore, तो ऐसे में क्या होता है, नॉर्मली 2 करोड़ के ऊपर क्रॉस होता है तो SURCHARGE का परसेंटेज कितना हो जाता है, 25%। तो ये देखो स्क्रीन पर 25% लिखा ही है मैंने, लेकिन ये 25% is applicable only for other incomes, it is not for सटक जी अंडर सेक्शन 111A and लटक जी अंडर सेक्शन 112A। ये 25% वाला SURCHARGE is only and only for other incomes. Okay, और ऐसा क्यों, इसका लॉजिक तुमको मैं बताता हूं, लेकिन एक बार मुझे ये ड्राइंग खत्म करने दो। ये देखो स्क्रीन पर फिर क्या लिखा है, अगर किसी का NTI is more than 5 crore तो ऐसे में SURCHARGE कितना आता है, 37%। तो ये देखो स्क्रीन पर मैंने 37% लिखा हुआ ही है, देखो क्या हाईलाइट कर रहा हूं, 37%। लेकिन ये 37% वाला SURCHARGE is only for other incomes other than सटक जी अंडर सेक्शन 111A and लटक जी अंडर सेक्शन 112A। This means ये 25% वाला SURCHARGE और 37% वाला SURCHARGE is not applicable to सटक जी अंडर सेक्शन 111A और लटक जी अंडर सेक्शन 112A।
बट इसका मतलब ये नहीं कि सटक जी अंडर सेक्शन 111A और लटक जी अंडर सेक्शन 112A इसके ऊपर SURCHARGE ही नहीं आएगा। SURCHARGE आएगा लेकिन वो 25% और 37% वाला SURCHARGE नहीं आएगा। इन दो इनकम पे 15% जितना ही SURCHARGE आ सकता है मैक्सिमम से मैक्सिमम। अब देखो इसका लॉजिक क्या है। लॉजिक ये है कि सटक जी अंडर सेक्शन 111A और लटक जी अंडर सेक्शन 112A इन दो कैपिटल गेन्स पे गवर्नमेंट ज़्यादा टैक्स नहीं मार सकती, क्योंकि ये ऐसे कैपिटल गेन्स है जिसपे असेसी ने ऑलरेडी सिक्योरिटीज ट्रांजैक्शन टैक्स मतलब एसटीटी भरा हुआ है। एंड सिंस एक असेसी ने एसटीटी भरा हुआ है इन दो इनकम पे, तो गवर्नमेंट इन दो इनकम पे ज़्यादा टैक्स नहीं मार सकती। तभी तो गवर्नमेंट ने सटक जी अंडर सेक्शन 111A का खाली 15% टैक्स रखा है और लटक जी अंडर सेक्शन 112A का खाली 10% टैक्स रखा है। तो उसी चक्कर में इस पे SURCHARGE भी ज़्यादा बढ़ाया नहीं, मैक्सिमम से मैक्सिमम 15% तक SURCHARGE जा सकता है और वो 25% और 37% वाला SURCHARGE इन लोग के लिए एप्लीकेबल नहीं करवाया है, क्योंकि idea is these two incomes can not be taxed at high rates because these two incomes are such where an assessee has already suffered and already paid securities transaction tax. इसलिए गवर्नमेंट ने इसका बेसिक टैक्स भी कम रखा है और उस पर SURCHARGE भी मैक्सिमम से मैक्सिमम तक 15% रखा है और उसमें 25%, 37% वाला SURCHARGE कभी आएगा ही नहीं। ओके, अब देखो इस नॉलेज के बेसिस पे एक एग्जाम्पल सॉल्व करके बता रहा हूं, तो उसमें तुम लोग को ज़्यादा क्लैरिटी मिलेगी। ओके, तो ये देखो स्क्रीन पर अपनी प्रिंटेड नोट्स में जो प्रिंटेड एग्जाम्पल है ना, उसी की मदद से मैं तुमको सिखा रहा हूँ। ओके, तो ये देखना, मान लो किसी असेसी के पास सटक जी अंडर सेक्शन 111A है, लटक जी अंडर सेक्शन 112A है और अदर इनकम है। स्क्रीन पर देखा मैंने किसको अंडरलाइन किया, वापस देखो मैं हाईलाइट करके बता रहा हूँ, स्क्रीन पर ध्यान दो। एक सटक जी अंडर सेक्शन 111A और एक लटक जी अंडर सेक्शन 112A और अदर इनकम। देखा ये तीन चीज। अब देखो ये तीनों इनकम के अमाउंट्स को चेंज कर करके मैंने एग्जाम्पल बनाया। ओके, अब इसमें भी है ना, ये जो टेबल दिख रहा है ना प्रिंटेड टेबल, उसमें ये वाला पार्ट देखो, ये वाला पार्ट स्क्रीन पर देखो क्या हाईलाइट कर रहा हूँ, यहाँ तक का जो पार्ट है ना, यहाँ तक का देखा मैंने एक लाइन ड्रॉ करके बताया, यहाँ तक जो एनटीआई होती है ना, तो उसमें ज़्यादा मगजमारी नहीं है, क्योंकि देखो स्क्रीन पर क्या लिखा है, एनटीआई अप टू 2 करोड़।
मतलब किसी असेसी का नेट टैक्सेबल इनकम 2 करोड़ तक ही है ना, तो तो प्रॉब्लम ही नहीं है, तो तो सम सॉल्व करना सिंपल है, चाहे उसके बाद सटक जी अंडर सेक्शन 111A हो कि लटक जी अंडर सेक्शन 112A हो कि अदर इनकम हो, क्योंकि अगर net taxable income is up to 2 crore तो तो 25%, 37% वाला SURCHARGE तो वैसे भी नहीं आता। इसलिए सी मैं क्या बोलना चाह रहा हूं कि अगर net taxable income is up to 2 crore तो सम बहुत सिंपल हो जाता है, उसमें ज़्यादा मगजमारी नहीं है। इसलिए मैंने प्रिंटेड नोट्स में वो जो अप टू 2 करोड़ वाला केस बताया ना, वो सिंपल है, एक बार फॉर्मेलिटी के लिए हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। ओके, तो ये देखो फर्स्ट केस पे ध्यान देना, ये देखो स्क्रीन पर क्या लिख रहा हूँ, केस 1, देखा केस 1 लिखा मैंने। अब देखो केस 1 में अपना सटक जी अंडर सेक्शन 111A कितना है, 40 लैक्स, लटक जी अंडर सेक्शन 112A कितना है, 50 लैक्स, और अदर इनकम कितना है, 5 लैक्स। देखा स्क्रीन पर, तो अपना नेट टैक्सेबल इनकम कितना हो गया, 95 लैक्स। ये देखो 95 लैक्स को मैं हाईलाइट कर रहा हूँ। और अगर किसी का एनटीआई इज 95 लैक्स, मतलब वो 50 लाख से तो ज़्यादा है लेकिन 1 करोड़ क्रॉस नहीं हुआ, और कभी भी एनटीआई 50 लाख से ज़्यादा होता है और 1 करोड़ क्रॉस नहीं हुआ है तो उस पर SURCHARGE कितना आता है, 10%। तो ये देखो स्क्रीन पर मैंने क्या लिखा है, ये जो 10% मैंने लिखा है ना, this 10% is the rate of surcharge, और ये 10% surcharge is applicable on all types of income. मतलब हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे, पहले तो वो 5 कॉलम वाला स्टेटमेंट बनाएंगे, सटक लटक लटक विनिंग्स बैलेंस, एंड फिर सब कॉलम में टैक्स कंप्यूट कर लेंगे, 15%, 10% और सादा लटक जी पे 20%, विनिंग्स का 30% और बैलेंस पे स्लैब रेट्स के हिसाब से टैक्स निकाल लिया, एंड फिर सारे टैक्सेस को कंबाइन करके उसका 10% SURCHARGE आएगा। और ये 10% मैंने स्क्रीन पर लिखा है जिसको मैंने गोल किया, समझा। तो ये फर्स्ट केस था, फर्स्ट केस तो सिंपल था। अब सेकेंड केस पे ध्यान दो, ये देखो स्क्रीन पर सेकेंड केस। सेकेंड केस में अज्यूम करो असेसी का सटक जी अंडर सेक्शन 111A 40 lakh से, लटक जी अंडर सेक्शन 112A 50 lakh से और अदर इनकम 90 लाख से, तो उसका टोटल नेट टैक्सेबल इनकम कितना हो गया, ये देखो स्क्रीन पर मैं हाईलाइट कर रहा हूँ, 1 करोड़ 80 लैक्स। देखा मैंने किसको हाईलाइट किया, 1 करोड़ 80 लैक्स इज द एनटीआई। अब एनटीआई 1 करोड़ से ज़्यादा हो गया है, 1 करोड़ 80 लाख है, एंड कभी भी एनटीआई 1 करोड़ से ज़्यादा होता है ना, but not more than 2 crore, तो ऐसे में SURCHARGE कितना आता है, 15%। और ये 15% वाला SURCHARGE तो हर तरह की इनकम पे आता है, तो चाहे वो सटक जी अंडर 111A हो कि लटक जी अंडर 112A हो कि अदर इनकम हो, 15% वाला SURCHARGE तो हर इनकम पे आता है। तो ये देखो स्क्रीन पर मैंने क्या लिखा है, 15%।
15% SURCHARGE आएगा on all the types of income which assessee has. तो ये सेकेंड केस भी सिंपल था। See let me tell you, case 1 और केस 2 खाली फॉर्मेलिटी का तुमको पढ़ाया जा रहा है। मेन तुम्हारा ध्यान किस पे होना चाहिए मालूम है? ये देखो स्क्रीन पर, एनटीआई मोर देन 2 करोड़ हुआ तो देखा क्या हाईलाइट किया, अगर किसी का एनटीआई मोर देन 2 करोड़ हुआ ना तो थोड़ा केयरफुल रहना पड़ता है, वो चीज अभी मैं बता रहा हूँ। ओके, तो अब देखो थर्ड केस पे ध्यान देना। थर्ड केस ये देखो स्क्रीन पर, केस नंबर 3, देखा मैंने कहा लिखा थर्ड केस। तो मान लो थर्ड केस में असेसी का सटक जी अंडर सेक्शन 111A 40 लाख है। देखा स्क्रीन पर 40 लाख, कौन सा 40 लाख देख रहे हो? केस 3 में। ओके, एंड फिर लटक जी अंडर सेक्शन 112A 50 लाख है। ओके, एंड फिर अदर इनकम पे ध्यान दो, स्क्रीन पर देखो मैंने रेड फॉन्ट में लिखा हुआ है, अदर इनकम थर्ड केस में कितना है? 1 करोड़ 20 लैक्स। अब इन तीनों इनकम को ऐड करके टोटल एनटीआई कितना आ रहा है, ये देखो मैं हाईलाइट कर रहा हूं, 2 करोड़ 10 लैक्स। मतलब असेसी का एनटीआई 2 करोड़ क्रॉस हो चुका है। देखो कितना है, 2 करोड़ 10 लैक्स। और एक बार एनटीआई 2 करोड़ क्रॉस हो गया ना तो 25% वाला SURCHARGE आता है। लेकिन बी केयरफुल, अपना रूल क्या है, वो जो सटकू अंडर सेक्शन 111A और जो लटकू अंडर सेक्शन 112A, ये दो जो इनकम है ना, इस पे 25% वाला SURCHARGE तो कभी आता ही नहीं है। तो ये देखो स्क्रीन पर मैंने इस 40 लाख के बाजू में कितना परसेंट लिखा है, 15%। देखा स्क्रीन पर, केस 3 पे ध्यान दो, केस 3 में सटक जी अंडर सेक्शन 111A कितना है, 40 लैक्स। ये देखो 40 लैक्स, लेकिन इस 40 लैक्स के ऊपर SURCHARGE कितना आएगा, 15%। Even if the net taxable income is about 2 crores, 25% वाला SURCHARGE सटक जी अंडर सेक्शन 111A पे नहीं आ सकता। सिमिलरली लटक जी अंडर सेक्शन 112A कितना है, देखो 50 लैक्स। देखा मैंने उसको गोल किया, उस 50 लाख के बाजू में भी मैंने क्या लिखा है, 15%। केस 3 पे ध्यान देना, और इधर भी 15% लिखा है, नोटिस किया, even if the net taxable income is about 2 crores, इस पे SURCHARGE 15% ही आएगा, क्योंकि वो 25% वाला SURCHARGE सटक जी अंडर 111A और लटक जी अंडर 112A के लिए एप्लीकेबल नहीं है, लेकिन अदर इनकम के लिए तो एप्लीकेबल है ना। बट अदर इनकम की अमाउंट को देखो, अभी अदर इनकम की अमाउंट केस 3 में देखना कितनी है, वन करोड़ ट्वेंटी लैक्स। तो अब ये अदर इनकम का अमाउंट इंडिविजुअली देख के डिसाइड करना पड़ेगा कि उसमें SURCHARGE कितना आएगा। और इंडिविजुअली मैं अदर इनकम को देखूँ ना इंडिविजुअली, तो वो कितनी है, एक करोड़ बीस लाख। मतलब वो एक करोड़ बीस लाख तो टू करोड़ के ऊपर नहीं है ना, तो उसको ट्वेंटी फाइव परसेंट वाला SURCHARGE नहीं आएगा। Even though the NTI in totality it's more than two crore, क्योंकि वो मोर देन टू करोड़ क्यों हुआ, वो सटक जी अंडर सेक्शन ट्रिपल वन ए और लटक जी अंडर सेक्शन हंड्रेड एंड ट्वेल्व ए, उनके आने के कारण टू करोड़ क्रॉस हुआ है, नहीं तो उनके बिगड़ तो असेसी का एनटीआई सिर्फ एक करोड़ बीस लाख था। ये तो क्या है, वो चालीस लाख का सटक जी और पचास लाख का लटक जी आ गया ना, तो उस कारण से असेसी का एनटीआई टू करोड़ क्रॉस हुआ है। इसलिए लॉ ने असेसी को बोला है ठीक है, हम तेरे सटक जी और लटक जी के ऊपर ट्वेंटी फाइव परसेंट वाला SURCHARGE तो मारते नहीं है, लेकिन उनके आने के कारण बेचारी तेरी अदर इनकम बढ़ के तेरा एनटीआई टू करोड़ क्रॉस हो रहा है, तो तुझे उनके कारण सफर नहीं होना पड़ेगा। मतलब तेरी अदर इनकम को हम इंडिविजुअली देख के डिसाइड करेंगे कि अगर वो इंडिविजुअली टू करोड़ क्रॉस नहीं हुई है ना, तो तुझे वो ट्वेंटी फाइव परसेंट वाला SURCHARGE नहीं आएगा। नहीं तो पता है अगर वो ट्वेंटी फाइव परसेंट वाला SURCHARGE आ जाता ना, तो उसका मतलब क्या होता मालूम है कि असेसी को वो सटक जी अंडर सेक्शन ट्रिपल वन ए और लटक जी अंडर सेक्शन हंड्रेड एंड ट्वेल्व ए उनके आने के कारण सफर करना पड़ा, यानी कि उनके होने के कारण असेसी का एनटीआई टू करोड़ क्रॉस हुआ है एंड उस कारण से बेचारे का SURCHARGE ट्वेंटी फाइव परसेंट हो गया। और बेसिकली लॉ क्या चाहता है कि इन दो इनकम पे ना तो हमें ट्वेंटी फाइव परसेंट वाला SURCHARGE मारना है, ना इन दो इनकम के आने के कारण तेरी अदर इनकम सफर हो, इसलिए तेरी अदर इनकम को हम इंडिविजुअली देखेंगे। और अगर वो इंडिविजुअली टू करोड़ क्रॉस नहीं हो रही है ना, तो तुझे ट्वेंटी फाइव परसेंट वाला SURCHARGE नहीं आएगा। ओके, अब देखो केस थ्री में मैं कुछ अमाउंट्स चेंज करके तुमको सिखा रहा हूं, तो ध्यान देना, स्क्रीन पर केस थ्री पे फोकस करो। केस थ्री के मैं अमाउंट्स चेंज कर रहा हूं तो सी उससे क्या फर्क पड़ेगा। तो मान लो अगर उसका सटक जी अंडर सेक्शन ट्रिपल वन ए वन करोड़ होता, ये देखो स्क्रीन पर मैंने वन करोड़ लिखा भी है, देखा वन करोड़, और उसका लटक जी अंडर सेक्शन ट्रिपल वन ए वो भी वन करोड़ होता, देखा वन करोड़ लिखा हुआ, और उसकी अदर इनकम मान लो सिर्फ दस लाख होती, दस लाख, तो पता है अभी भी उसका टोटल एनटीआई कितना आ रहा है, ये देखो स्क्रीन पर टोटल करके देखो, वन करोड़ वन करोड़ एंड टेन लैक्स, टोटल कितना हो गया टू करोड़ टेन लैक्स।
तो अब बताओ ऐसे में SURCHARGE कितना आएगा? तो पहले तो इन टोटल उसका एनटीआई कितना आ रहा है, 2 करोड़ 10 लैक्स। लेकिन कभी भी एनटीआई 2 करोड़ क्रॉस हुआ ना तो अपने को ये तीनों इनकम का इंडिविजुअली डिसीजन लेना है कि SURCHARGE कितना आएगा। ओके, तो तीनों का इंडिविजुअली डिसीजन लो। ओके, तो एक एक करके बताना। पहले स्क्रीन पर देखो, ये जो मैंने 1 करोड़ लिखा है ना अपने हाथों से, ये देखो स्क्रीन पर मैं हाईलाइट कर रहा हूँ, ये 1 करोड़ पे कितना SURCHARGE आएगा? 15%, क्योंकि सटक जी अंडर सेक्शन 111A को एक वरदान मिला है कि तुझे 25% वाला SURCHARGE कभी भी नहीं आ सकता, लेकिन 15% तो आएगा ही ना, क्योंकि in total NTI is more than 2 crore, तो 15% तो आएगा ही। और फिर सिमिलरली दूसरा वाला 1 करोड़ देखो, ये देखो स्क्रीन पर, ये दूसरा 1 करोड़ किसका था? लटक जी अंडर सेक्शन 112A, इसका भी SURCHARGE कितना आएगा? 15%, 15% तो आएगा ही, क्योंकि इन टोटल अपना एनटीआई कितना है? 2 करोड़ से ज्यादा, इट्स 2 करोड़ 10 लैक्स। ओके, तो इधर 15% SURCHARGE आ जाएगा। अब अदर इनकम को देखो, अदर इनकम का इंडिविजुअली अमाउंट कितना है? 10 लैक्स। ये देखो स्क्रीन पर मैं सर्कल कर रहा हूँ, 10 लैक्स। अब ये 10 लैक्स को इंडिविजुअली देखोगे ना तो कितने लोग तो मालूम है क्या बोलते हैं, 10 लाख ही है क्या, मतलब ये तो 50 लाख भी क्रॉस नहीं हुआ, इस पे तो SURCHARGE आना ही नहीं चाहिए। तो बॉस ये गलत है। माना कि हम लोग अदर इनकम को इंडिविजुअली देख के डिसाइड करेंगे SURCHARGE का परसेंटेज, लेकिन एक बार इन टोटल 2 करोड़ क्रॉस हो गया ना तो मिनिमम 15% तो आएगा ही। क्या बोला? मिनिमम 15% वाला SURCHARGE तो आएगा ही। खाली वो 25% लेना है कि नहीं, 37% लेना है कि नहीं, उसके लिए हम लोग अदर इनकम का अमाउंट इंडिविजुअली देखेंगे। लेकिन इंडिविजुअली देखना है उसका मतलब ये नहीं कि 50 लाख से कम हुआ तो 0% SURCHARGE कर दो, या 0% कैसे हो सकता है? मेरे इस एग्जाम्पल में उसका एनटीआई इन टोटलिटी कितना है? 2 करोड़ 10 लाख, मतलब 2 करोड़ से तो ज्यादा हो गया। ठीक है, वो सटक जी और लटक जी के आने के कारण अपने को 25% वाली तकलीफ नहीं होगी, लेकिन 15% का SURCHARGE तो बेसिक आएगा ही ना, क्योंकि वो सटक जी और लटक जी पे 15% तो आता ही है। तो अपनी अदर इनकम के 10 लाख के ऊपर भी 15% वाला SURCHARGE तो लेवी हो गई। तो बेसिकली मुझे क्या बताना था कि एक बार एनटीआई 2 करोड़ क्रॉस होता है ना, तो हम लोग सटक जी, लटक जी और अदर इनकम का अमाउंट इंडिविजुअली जरूर देखेंगे, लेकिन just for the sake of deciding कि वो 25% वाला SURCHARGE, 37% वाला SURCHARGE लेना है कि नहीं, लेकिन मिनिमम 15% तो कंफर्म हो गया once your NTI crosses 2 crore.
ओके, फिर देखो फोर्थ केस पे ध्यान देना। फोर्थ केस में अपना सटक जी अंडर सेक्शन 111A कितना है, 40 लैक्स। तो उसके बाजू में देखो क्या लिखा है मैंने, 15% SURCHARGE, क्योंकि सटक जी अंडर 111A में तो 25% वाला SURCHARGE तो कभी आ ही नहीं सकता। एंड फिर लटक जी अंडर सेक्शन 112A 50 लाख, उसके बाजू में SURCHARGE कितना लिखा है, 15%। तुम लोग केस 4 पे ध्यान दे रहे हो ना, तो ध्यान दो उधर। ओके, एंड फिर केस 4 में अदर इनकम का अमाउंट कितना है, ये देखो स्क्रीन पर 3 करोड़। अब ये 3 करोड़ को इंडिविजुअली देख के डिसाइड करो कि SURCHARGE कितना लेना है। तो 3 करोड़ को देख के क्या लगेगा कि 3 करोड़ मतलब ये 2 करोड़ से ज्यादा है, अब 25% वाला SURCHARGE आएगा, क्योंकि अब ये 3 करोड़ इंडिविजुअली 3 करोड़ है, ये कोई सटक जी और लटक जी के आने के कारण तकलीफ नहीं हुई है। इररिस्पेक्टिव ऑफ your सटक जी एंड लटक जी, अदर इनकम इंडिविजुअली 3 करोड़ है ना, तो उस पर 25% वाला SURCHARGE तो आएगा ही। तो ये देखो स्क्रीन पर 25% लिखा है, इसके बाजू में 25% वाला SURCHARGE. ये फोर्थ केस हो गया। अभी पांचवा केस देखो, पांचवें केस में अगेन सटक जी और लटक जी का अमाउंट मैंने सेम रखा है, 40 लाख 50 लाख। तो ये देखो 40 लाख पे 15% SURCHARGE और ये 50 लाख पे 15% SURCHARGE. लेकिन ये 15% हम लोग 40-50 लाख के ऊपर कंप्यूट नहीं करेंगे। हाँ, ये तो मैंने खाली उसका रेलेवेंट SURCHARGE का परसेंटेज लिखा है। एक्चुअली तो कैसे होता है, वो 40 लाख और 50 लाख पे पहले बेसिक टैक्स कंप्यूट करना पड़ता है। 40 लाख पे कितना टैक्स आता है, 111A में रेट क्या था 15%, और 50 लाख पे 10% टैक्स आता है, और उसमें भी 1 लाख का एग्जेम्पशन लेने के बाद बैलेंस पे 10% टैक्स आता है। तो पहले तो टैक्स कंप्यूट होता है एंड फिर टैक्स अमाउंट का 15%। ये तो खाली मैं बाजू में 15% लिख के बता रहा हूँ कि ऐसी इनकम का SURCHARGE 15% ही रहेगा, it can not go to higher level of 25 and 37%। Okay, अब अदर इनकम को इंडिविजुअली देखो, ये देखो अदर इनकम का इंडिविजुअली अमाउंट कितना है, 6 करोड़, मतलब इंडिपेंडेंटली अदर इनकम खुद 6 करोड़ बन के बैठी है, और 6 करोड़ मतलब ये तो 5 करोड़ से ज्यादा है। और सिंस ये अदर इनकम इंडिविजुअली 5 करोड़ के ऊपर है ना, तो उस पर 37% वाला SURCHARGE आएगा। ये देखो स्क्रीन पर मैंने लिखा है 37%। ओके, अब देखो ये पांचों केस को एक बार प्रॉपरली वापस रिवाइज करना पड़ेगा ताकि इसमें अपने को एक सिस्टम समझ जाए कि किस तरह से डिसीजन लेना चाहिए। ओके, तो ये देखो स्क्रीन पर इसको मैं वापस एक बार रिवाइज करवा रहा हूँ, और ये जो रिवीजन वाली एक्टिविटी हो रही है ना, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो प्लीज़ ज़रा ध्यान देना। ओके, ये देखो तो ये देखो स्क्रीन पर, सबसे पहले तो दिमाग में ये बिठाओ कि दो टाइप के सम्स आ सकते हैं। एक ऐसा सम जिसमें NTI is up to 2 crores और एक ऐसा सम जिसमें NTI will be more than 2 crores. Okay, तो पहले दिमाग में ये फिट करो। ये देखो स्क्रीन पर मैंने भी टेबल वैसा ही बनाया है। ये देखो, ये टेबल को देखो मैंने कैसे डिवाइड किया है। Can you see, ये लाइन मैंने ड्रॉ किया है। अब इस लाइन का मतलब है कि अगर एनटीआई 2 करोड़ तक की होगी ना खाली, ये देखो स्क्रीन पर एनटीआई अप टू 2 करोड़, तो क्वेश्चन बहुत सिंपल है, तो कभी टेंशन ही मत लेना, क्योंकि अप टू 2 करोड़ वाली एनटीआई में तो वैसे भी 25% वाला SURCHARGE और 37% वाला SURCHARGE नहीं आता। इसलिए कभी भी अपने क्वेश्चन में एनटीआई अप टू 2 करोड़ है ना, तो टेंशन मत लेना। एंड फिर बाद में सटक जी, लटक जी, अदर इनकम, ये सबको इंडिविजुअली इवैल्यूएट मत करना। इसलिए देखो मैंने भी अपने प्रिंटेड नोट्स में देखो कैसे किया है, एनटीआई को, ये देखो एनटीआई को रेड कलर से जो लिखा है ना, वो टोटल एनटीआई को रेड कलर से लिखा है। मतलब अपने को इंडिविजुअली सटक जी, लटक जी और अदर इनकम का अमाउंट कितना है वो नहीं देखना है। We just have to see कि इन टोटल अपना एनटीआई क्या है। एक बार क्वेश्चन में एनटीआई 2 करोड़ तक है ना, तो अपने को टोटल एनटीआई को देख के डिसीजन लेना है। तो ये देखो अपने केस 1 में टोटल एनटीआई कितना था, 95 लैक्स, मतलब it was a simple case of above 50 lakh. और अबाव 50 लाख वालों का SURCHARGE कैसे आता है, 10%। तो ये देखो इधर 10% लिखा हुआ है। ओके, एंड फिर सेकेंड केस में अपना टोटल एनटीआई कितना था, 1 करोड़ 80 लाख। और 1 करोड़ 80 लाख को याद करो थियरी में, SURCHARGE की थियरी में क्या था, कभी भी 1 करोड़ से ऊपर जाता है ना तो 15% SURCHARGE आता है। ये देखो स्क्रीन पर 15% लिखा है, मतलब टोटल एनटीआई को देख के ही डिसीजन ले लो, टोटल एनटीआई को देखे, और ये इंडिविजुअल फिगर पे ध्यान ही मत देना। ये देखो स्क्रीन पर मैं इसको काट ही रहा हूँ, ये देखो ये इंडिविजुअल फिगर पे ध्यान ही नहीं देने का, just see the total NTI and decide the percentage of surcharge. Okay, लेकिन ऐसा कब, अगर अपने क्वेश्चन में NTI is up to 2 crore. Okay, लेकिन अगर एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन आया जिसमें net taxable income is more than 2 crore, ये देखो स्क्रीन पर क्या लिखा है, एनटीआई मोर देन 2 करोड़, तो ऐसे सम में एकदम अलर्ट होना चाहिए। उसमें भी खास करके कब, अगर उस क्वेश्चन में सटक जी अंडर सेक्शन 111A और लटक जी अंडर सेक्शन 112A हुआ तो।
और पता है ऐसे में बेस्ट तरीका क्या है, ऐसे में SURCHARGE का परसेंटेज डिसाइड करने के लिए don't see the NTI in totality. हाँ, एक बार खाली ये देखना है कि इन टोटल एनटीआई 2 करोड़ के ऊपर है ना, तो बस उसके बाद अपने को एग्जैक्टली SURCHARGE का कितना परसेंटेज लेना है, for that we will see other incomes का अमाउंट इंडिविजुअली। इसलिए देखो अपने प्रिंटेड नोट्स में है ना, अदर इनकम की अमाउंट को मैंने रेड फॉन्ट में लिखा है। ये देखो स्क्रीन पर मैं हाईलाइट भी करके बता रहा हूँ। ये देखो अदर इनकम का अमाउंट रेड फॉन्ट में देखा 1 करोड़ 20 लाख। फिर इधर भी देखो अदर इनकम का अमाउंट रेड फॉन्ट में लिखा है, देखा 3 करोड़। फिर इधर भी अदर इनकम का अमाउंट रेड फॉन्ट में लिखा है, देखा 6 करोड़। मतलब किसी का भी एनटीआई 2 करोड़ के ऊपर गया ना इन टोटलिटी, तो फिर उसकी अदर इनकम्स को इंडिविजुअली देख के SURCHARGE का परसेंटेज डिसाइड करना चाहिए। ओके, और उसमें भी मिनिमम 15% तो कंफर्म है, क्योंकि मैं क्या बोल रहा हूँ, ये ऐसा केस है जिसमें टोटल एनटीआई 2 करोड़ के ऊपर है, और एक बार 2 करोड़ के ऊपर की दुनिया तुमने देख ली ना, तो मिनिमम 15% तो कंफर्म है। तो ये देखो स्क्रीन पर, ये जो 15% इधर लिखा था ना, ये तो मिनिमम 15% SURCHARGE आएगा ही आएगा, लेकिन वो 25% वाला लेना है कि नहीं, 37% वाला लेना है कि नहीं, उसके लिए हम लोग अदर इनकम के अमाउंट को इंडिविजुअली देखेंगे। तो ये देखो स्क्रीन पर, इधर अदर इनकम का अमाउंट कितना था, 3 करोड़, और अदर इनकम की अमाउंट इंडिविजुअली 2 करोड़ के ऊपर हो गई, मतलब ये केस में 3 करोड़ है तो, तो 25% SURCHARGE आएगा। एंड फिर लास्ट केस में देखो अदर इनकम की अमाउंट इंडिविजुअली कितनी है, 6 करोड़, और 6 करोड़ मतलब 5 करोड़ के ऊपर है, तो 37% का SURCHARGE आ जाएगा। मतलब अदर इनकम की अमाउंट देख के डिसाइड करो कि 15 लेना है कि 25 लेना है कि 37 लेना है, लेकिन उसमें मिनिमम 15 तो लेना ही है। ओके, अब देखो अपना ये लास्ट केस था ना, उसको सॉल्व कैसे करना चाहिए, मतलब उसका सम में प्रेजेंटेशन कैसे होगा। ओके, तो सी लास्ट केस पे ध्यान दो ना। लास्ट केस में अपना सटक जी अंडर सेक्शन 111A कितना था, 40 लाख, लटक जी अंडर सेक्शन 112 ए कितना था, 50 लाख, और अदर इनकम कितना है, 6 करोड़। तो पता है ऐसे सम में प्रेजेंटेशन कैसा होगा, ये देखो सबसे पहले तो हम लोग 5 हेड्स ऑफ इनकम का स्टेटमेंट बनाते हैं, एंड फिर बाद में हम लोग वो करते हैं ना सटक लटक विनिंग्स बैलेंस, सटक लटक विनिंग्स बैलेंस, गरीबों के लिए रिबेट, अमीरों के लिए SURCHARGE, सबके लिए हेल्थ एंड एजुकेशन सेस। वो वाला जो स्टेटमेंट बनाएँगे ना, तो उसमें देखो मैं प्रेजेंटेशन कैसे बता रहा हूँ, ध्यान से देखना। ये देखो सबसे पहले तो देखो मैंने अमाउंट्स को कैसे सेट किया है। पहले तो सटक जी अंडर सेक्शन 111A वाले कॉलम में कितना लिखा है, 40 लाख, ये देखो स्क्रीन पर 40 लाख। एंड फिर लटक जी अंडर सेक्शन 111A का अमाउंट कितना लिखा है, 50 लाख, जो कि अपने फिफ्थ केस में था, है ना। एंड फिर सादा लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन्स अपने एग्जाम्पल में नहीं है तो जीरो। एंड फिर विनिंग्स का अमाउंट भी नहीं है तो जीरो। और ये जो अदर इनकम थी ना अपने फिफ्थ केस में, उसको मैंने बैलेंस में लिखा है, और वो कितना था अपना लास्ट केस में, 6 करोड़। ओके, अब देखो इस पे टैक्स कैसे कंप्यूट करते हैं। बेसिकली मुझे तुमको प्रेजेंटेशन बताना है। ओके, तो ये देखो पहले तो सटक जी अंडर सेक्शन 111A का कितना टैक्स है, 15%, तो 40 लाख का 15% कितना हो गया, 6 लाख, तो यहाँ पर मैं 6 लाख लिख रहा हूँ। ओके, एंड फिर लटक जी अंडर सेक्शन 112A, इस पे कितना टैक्स आता है मालूम है, 10%, लेकिन उसमें भी 1 लाख एग्जेम्प्ट है, तो 50 लाख में से 1 लाख का एग्जेम्पशन लेना पड़ेगा, तो बचा कितना, 49 लैक्स, और फिर 49 लैक्स का 10%, तो that comes to 4.9 lakhs. तो ये देखो स्क्रीन पर 4.9 लैक्स आ गया। एंड फिर इसका तो टैक्स जीरो है, इसका भी टैक्स जीरो है, और बैलेंस पे टैक्स कैसे कंप्यूट होगा, एज पर स्लैब रेट्स। तो जो भी आएगा मैं इधर कैलकुलेट नहीं कर रहा, I am just writing as per slab rates tax आ जाएगा। ओके, और स्लैब रेट्स क्यों बोला मालूम है, क्योंकि स्लैब रेट वाले असेसी लोग को ही तो 25% और 37% वाला SURCHARGE आता है। बाकी पार्टनरशिप फर्म्स और कॉर्पोरेट्स को तो ये 25 और 37% वाला SURCHARGE है ही नहीं। तो ये जो पॉइंट मैं तुमको कब से सिखा रहा हूँ ना, it is mainly for slab rate वाला असेसी, इसलिए बैलेंस वाला जो कॉलम है ना जिसमें 6 करोड़ का अमाउंट है, उस पर स्लैब रेट से टैक्स कंप्यूट होगा। ओके, अब इसके बाद हम लोग क्या करते हैं, रिबेट लेते, लेकिन रिबेट अंडर सेक्शन 87A नहीं है, क्योंकि रिबेट तो किसको आता है, गरीबों के लिए, और ये असेसी गरीब दिख रहा है, करोड़ों में कमा रहा है, तो ये असेसी गरीब नहीं है, तो इसको रिबेट तो नहीं आएगा, लेकिन SURCHARGE आएगा, क्योंकि ये असेसी अमीर है एंड अमीरों के लिए SURCHARGE होता है। लेकिन SURCHARGE कैसे लेंगे, ये देखो स्क्रीन पर, पहले तो मैं प्रिंटेड एग्जांपल में हाईलाइट क्या कर रहा हूँ वो देखो, ये देखो SURCHARGE का परसेंटेज, ये देखा 15%, देखा मैंने पहले तो सर्कल क्या किया 15%, स्क्रीन पर एकदम राइट कोने में देखो, फिर ये भी देखो 15%, फिर ये देखो 37%, डिफरेंट डिफरेंट परसेंट का इस्तेमाल करना है ना। तो ये देखो इसका प्रेजेंटेशन कैसा होगा। पहले तो ये जो 6 लैक्स दिख रहा है स्क्रीन पर देखो, हाथों से जो मैंने 6 लैक्स दिखा उस पर ध्यान दो।
इसके ऊपर 15% SURCHARGE अलग से कंप्यूट होगा। तो ये 6 लाख का 15% कंप्यूट करेंगे। मैं कंप्यूट नहीं कर रहा हूँ, लेकिन 6 लाख का जो टैक्स फिगर है ना उसका 15% SURCHARGE कंप्यूट होगा। ओके, एंड फिर लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन्स का टैक्स कितना आया था, 4,90,000। फिर ये 4,90,000 का 15% कंप्यूट करेंगे। 15% of what, 4,90,000 which is a tax amount on लटक जी अंडर सेक्शन 112 ए, वो टैक्स अमाउंट का 15% SURCHARGE आएगा। ओके, लेकिन लास्ट में जो 6 करोड़ का अमाउंट दिख रहा है उसके ऊपर हमने स्लैब रेट से टैक्स कंप्यूट किया होगा, और उस स्लैब रेट से जो अपना टैक्स का कंप्यूट किया हुआ आंसर आया होगा ना, उसके ऊपर 37% वाला SURCHARGE आएगा। बेसिकली मैं ये लिख के क्यों बता रहा हूँ मालूम है, क्योंकि हम लोग पहले जो सम सॉल्व किए थे ना उसमें क्या आदत थी अपनी, जितने भी टैक्सेस हम लोग कंप्यूट करते हैं ना सब टैक्सेस को कंबाइंड करके एक कंबाइंड टैक्स का जो फिगर आता है ना उसके ऊपर हम लोग SURCHARGE निकालते इन टोटलिटी। लेकिन ऐसे क्वेश्चंस में अपने को SURCHARGE इंडिविजुअली कॉलम वाइज निकालना पड़ेगा। मतलब सटक जी अंडर सेक्शन 111A का जो टैक्स है उसका अलग से SURCHARGE निकालो, एंड फिर लटक जी अंडर सेक्शन 112A उसका अलग से SURCHARGE, एंड फिर बाकी सब इनकम का भी अलग से SURCHARGE निकालो। मतलब हर कॉलम वाला जो टैक्स है ना उसका अलग अलग SURCHARGE कंप्यूट करेंगे। ओके, एंड फिर बाद में SURCHARGE कंप्यूट होने के बाद जो फिगर्स आता है ना उसको बाद में भले कंबाइन कर लो और कंबाइंड में health and education cess compute कर सकते हो। ओके, तो इस तरह से इसका प्रेजेंटेशन होगा, ये मुझको बताना था। ओके, तो फाइनली अपना SURCHARGE वाला एक अच्छा इंपॉर्टेंट पॉइंट बाकी था वो खत्म हो गया। और ये लेटेस्ट अमेंडमेंट है अपने एग्जाम के लिए, ये लेटेस्ट अमेंडमेंट है तो इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड इसका पता है एग्जाम में क्वेश्चन बनाना होगा ना तो इन लोग जरूर एक ऐसा सम बनाएंगे जिसमें NTI is more than 2 crores. ये देखो ये वाला पैच है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट था अपने लिए। इन लोग एग्जाम में ऐसा ही सम बनाएंगे जिसमें NTI more than 2 crore है और उसमें सटक जी अंडर सेक्शन 111A, लटक जी अंडर सेक्शन 112A ऐसा अमाउंट्स भी डालेंगे। एंड फिर अपने को क्या करना है, सटक जी और लटक जी का जो अमाउंट है उस पर तो 15% का मैक्सिमम SURCHARGE होता है, वो तो कंफर्म 15% हो गया। लेकिन अदर इनकम्स, अदर इनकम्स का फिगर इंडिविजुअली देख के डिसाइड करेंगे कि 25 लेना है कि 37 लेना है कि 15 लेना है, और उसमें भी 15 तो मिनिमम लेना ही है, लेकिन 2 करोड़ के ऊपर हुआ तो 25%, 5 करोड़ के ऊपर हुआ तो 37%। ओके, तो इस तरह का सम शायद आ सकता है क्योंकि ये लेटेस्ट अमेंडमेंट है।